Hey everyone, कैसे हैं आप सब लोग, hotel management जब हम करने के लिए जाते हैं, तो hotel management से related हम सारी information निकालने के कोशिश करते हैं, लेकिन एक चीज़ है जिसके बारे में हम कभी नहीं सोचते हैं, वो है कि कौन से वो hotel brands है, जहाँ पे हमें आगे चल के future में काम करना चाहिए, कौन से वो properties है, जह चाहे वो Indian properties हों, चाहे वो international chain properties हों, जहाँ अगर आपने अपने career की शुरुवात कर ली, तो definitely आपको बहुत फाइदा होगा, नौ इंडिया की top 10 hotel chain properties के बारे में बताने से पहले, एक basic सा overview आपको देता हूँ, जिनको नहीं पता है कि hotel chain properties क्या होती है, एक parent company होती है, जिसके एंडर में आपके बहुत सारे hotels operate कर रहे होते हैं, same brand name के एंडर में, और अलग-अलग locations पे तो उसको बोला जाता है chain properties, ओके तो इंडिया में कौन सी हैं, वो top 10 chain properties अब शुरू करते हैं, number 10 पे आपका आता है lemon tree hotels and resort, नव ऐसे तो lemon tree hotels की mostly properties upper mid scale या mid scale level की हैं, यानि कि 5 star level की properties बहुत कम हैं और 4 star level की या economy level की properties जादा हैं, और मैंने भी अपनी वीडियो में हमेशा बोलाई कि 5 star से शुरुवात करने की जरूत है, एक अच्छा 5 star property आपको चूज करना चाहिए, लेकिन lemon tree hotels को इस list में include करने के दो कारण थे, सबसे पहला कारण है कि lemon tree hotels बहुत सारी अच बहुत के लिए, और second reason है कि lemon tree hotels अब बन गया है, इंडिया की top 3 chain properties में, यानि कि number 1 पे आपका ITC hotel group है, जिसके सबसे जादा hotel है, Indian brands में, second है ताज ग्रूप और third number पे lemon tree hotels आता है, जिसके लगबग 80 से उपर properties इंडिया के अलग-अलग कोनों में run हो रही है, 9th number पे आता है इंडिया में लगबग 90 hotels हैं, तो अगर आपको यहां पे भी opportunity, एक अच्छी opportunity मिलती है, तो you can definitely go for it, reddison hotel group के अंडर में, जो आपके brand आते हैं, वो majorly reddison blue hotel है, जो इंडिया में आपका सबसे जादा है, उसके अलावा parking, park plaza जैसे और brands भी है reddison के, बट वो थोड़े छोड brands हो गए, और बड़ा जो brand है, वो है reddison blue, तो reddison blue में अगर आपको कुछ अच्छी opportunity मिलती है, तो you can definitely go for it, well, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, एक और चीज़ में आपको बताना चाहता हूँ कि एक बहुत बड़ा mega festival, learning festival, unacademy की तरफ से चल रहा है, जिसमें आपको IIT, NEED, JEE, वगरा वगरा, सारे competitive exams included है, यहाँ पे आपकी live classes चलने वाली है, 45 days तक, साथी साथ CBSC exams related, कोई भी आपकी tension है, कोई भी problem है, तो वो भी आपकी solve करी जाएगी, यहाँ पे बिल्कुल free में, 24 into 7 आपके doubt solve हो जाएगे, मतलब कोई भी doubt आपको अगर questions से related है, वो भी आपके solve हो सकते है, और साथी साथ आपको academic counseling भी आपको provide करी जाएगे, so I guess अगर आप future में किसी competitive exam को देना चाहरे है, तो इसके लिए आपको यह package जरूर खरीदना चाहिए, because 2.99 में आपको 45 days की classes मिल रही है, और इतना सब कुछ मिल रहा है, I think you should definitely go for it, या फिर अगर आप N CHMJE को ही target करें, तो अब आप classes ले सकते हैं, बहुत कम time बचा हुआ है, एक से डेड़ महिना बचा हुआ है, आपको exam देने के लिए, तो I guess आपको coaching लेना शुरू करना चाहिए, अच्छे से preparation करना चाहिए, बहुत ही nominal prizes में an academy आपके साथ, आपको help करेगा, so अगर आप एक अच्छी preparation चाहते हैं अपने लिए, तो you should definitely subscribe to an academy, links are in the description, आप hotelier code को लगाएंगे, तो आपको extra discount भी मिल जाएगा, और आप एक ride preparation, एक बढ़िया preparation भी कर पाऊगे, इसके बाद आता है आपका Hilton Worldwide, Hilton Worldwide भी आपकी international chain properties है, Hilton के इंडिया में operational लगबक 15 hotels हैं, बड़े हिल्टन के जो popular brands हैं हो है Hilton Hotels और साथे साथ DoubleTree by Hilton और भी बहुत सारे brands हैं, बड़े इंडिया में आपको majorly Hilton और DoubleTree by Hilton ही देखने को मिलेगा, 7th number पे आता है आपका Hyatt Group of Hotels, तो Hyatt भी बहुत अच्छी chain property है, international chain property है, worldwide इनके बहुत सारे hotels है, इंडिया में अगर हम बात क बहुत सारी properties इनकी operate होती है, so yes अगर आपको यहाँ पे भी opportunity मिल जाती है, तो वो आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा, 6th number पे आता है आपका Accor Group of Hotels, ये group भी बहुत बड़ा brand chain property है, international chain properties है, इनके भी बहुत सारे hotels worldwide है, इंडिया में लगबग इनके 46 operational hotels हैं, under the name of Pullman, No Hotel, Ebis जैसे brands के अंडर में इनके बहुत सारे hotels run हो रहे हैं, और ये एक बहुत अच्छा और lucrative package देते हैं, शुरुवात में भी तो अगर आपको एक अच्छा package चिये शुरुवात में, अगर आप बिल्कुल low से भी start कर रहे हैं, तो definitely Accor Group आपके लिए best रहेगा, 5th number पे आता है आ वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, इंडिया में Intercontinental Hotel Group के लगबग 36 properties हैं, जिसमें से आपका Holiday Inn हो गया, Intercontinental Hotel हो गया, Crown Plaza हो गया, Holiday Inn Express हो गया, इन सारे brands के अंडर में Intercontinental Hotel Group operate करता है, 4th number पे आपका जो आता है, वो है ITC Hotels, नाव ये जो chain property है, ITC के अंडर में ये आपकी Indian chain property है, और इसके बहुत ज्यादा hotels है, लगबग 100 plus hotels हैं, इंडिया में, और अगर Indian chain properties की भी अगर मैं बात कुनों, तो उसमें number one पे ITC ही आता है, जिसके सबसे ज्यादा hotels हैं, all over इंडिया में, बहुत सारे luxury properties, ITC के अंडर में आती है, like ITC Grand भारत, ITC Grand चोला, वगरा बहुत सारी properties हैं, तो अगर आपको यहाँ पर opportunity मिलती है, तो luxury class hotel में आपको काम करने का मौका मिलेगा, third number पे आपका आता है Marriott International, Marriott International की खास बात यह है, कि it is one of the biggest chain property, not only in internationally, but also in India, मतलब internationally भी अगर मैं बात करूं, तो number one पे आपका Marriott International आता है, जिसके सबसे ज्यादा hotels है all around the world, साथी साथ इंडिया में भी इसके सबसे ज्यादा hotels है, 120 से उपर hotels है, और जितने किसी एक chain property के hotels नहीं होते, इससे ज्यादा इनके brands है, यानि कि लगबग 30 brands के अंडर में Marriott International operate करता है, बहुत सारे अलग-अलग brands है, like JW Marriott, Farfield by Marriott, Rich Carlton, Westin, Sheraton, Four Points by Sheraton, etc., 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 जैसे 30 brands, Marriott International के अंडर में आते हैं, second number पर आता है आपका ताज hotel group, ताज hotel group जो है आपका Indian chain property है, और इसके लगबग 80 से अबव hotels operational है, इंडिया में, ताज जाना जाता है अपनी finest luxury class hotels के लिए, finest quality service के लिए, यानि कि अगर आपको ताज में job मिल जाता है, as a startup या फिर management trainee program, या फिर उनका TMT program, जो management trainee program होता है, साथे साथ का THT program, जो hotel trainee program होता है, या supervisor program होता है, वो भी अगर आपको मिल जाता है, तो definitely आपके लिए बहुत अच्छा head start होगा, so अब आता है आपका number one hotel company, जो की जहाँ पे अगर आप काम कर पाए, या फिर आपने काम कर लिया, तो definitely आपको बहुत फायदा होगा आगे future में, well I hope आपने सही guess किया होगा, वो है Obroise Hotel, Obroise जाना जाता है अपनी finest service और finest luxury class hotels के लिए, not only in India, but all around the world, वैसे तो Obroise के के केवल 25 properties ही हैं in India, जो की वो Obroise के अंदर और Trident Obroise के नाम से operate करता है, बट जो luxury class services वो provide करता है, उसकी वज़े से उस दैपूर का जो hotel है, वो all around the world, कई बार number one hotel रह चुका है, या top 10 hotels में बना रहता है, so इसी से आप समझ सकते हैं कि Obroise किस level की service देता है, और वैसे भी जब हम hotel management के बारे में सुनते हैं, तो हमारे को दो ही brand पता होते है, ताज, Obroise, तो यह ही हमारे इंडिया के iconic brands हैं, so I hope आपको description में मिल जाएगा, thank you so much, have a nice day, bye!